आप सबको मेरी नमस्ते। Indian Desi Cooking में आपका स्वागत है। तो आज की रेसिपी आपने देख ही ली है, हम बनाने वाले हैं khichdi, बहुत ही हेल्दी होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। छोटी कटोरी चावल ले लिए, मोटे बारीक जैसे भी हो आपके घर में वैसे चावल ले लीजिए, और उतना ही हमने ले लिए मूंग दाल धुली हुई। तो दोनों हमने एक छोटी कटोरी भर के ले ली है। अब इन दोनों को हमने मिक्स कर लिया और इन्हें अभी हमने धो लेना अच्छे से। तो ये देखिए मैंने तीन बार इन्हें अच्छे से धो लिया। और अभी चलते हैं गैस पे। हमने कुकर रख दिया, कुकर में तेल डाल दिया, दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया हमने। गर्म होने पे डाल दी हींग और साथ ही साथ एक चम्मच डाल दिया हमने जीरा। साथ ही साथ थोड़े से लहसुन की कलियां, अदरक और हरी मिर्च और एक हमने मीडियम साइज़ का प्याज भी डाल दिया। और अभी ये देखिए प्याज भुन चुका है। इसके बाद अभी हमने एक टमाटर है जो मीडियम साइज़ का, वो भी इसके अंदर मिक्स कर दिया। और टमाटर को हमने अभी अच्छे से पका लेना, सॉफ्ट कर लेना है। तो टमाटर देखिए सॉफ्ट हो चुका है। अब इसके अंदर हमने मिला दिया एक चम्मच हल्दी और आधा चम्मच हमने किचन किंग मसाला डाला है, क्योंकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। आप चाहो तो गरम मसाला डाल सकते हो इसकी जगह, अगर गरम मसाला भी नहीं है तो पिसा हुआ जीरा डाल सकते हो। आधा चम्मच हमने डाल दी कुटी लाल मिर्च, इसकी जगह जो मिर्च का पाउडर आता है ना, तीखी वाली मिर्च, वो भी आप डाल सकते हो। और इनको पकाने के बाद अभी हमने हरे मटर डाल दिए। ये मटर आधी कटोरी से कम है। और थोड़े से ही हमने ये गाजर डाल दी, एक छोटे साइज़ की गाजर है जो वो हमने काट के डाल दी। दो छोटे साइज़ के आलू वो भी हमने डाल दिए। अभी इनको एक मिनट के लिए पहले हमने इस तरह से तेल में अच्छे से भून लेना है सब्जियों को। तो एक मिनट हमने इन्हें अच्छे से पका लिया सब्जियों के अंदर। और अब इसके अंदर जो हमने दाल और चावल रखे हैं ना धो के, वो मिला देने हैं। तो अभी हमने धोए थे, इन्हें बहुत देर तक भिगो के रखने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस तरह से इन्हें भी मिक्स कर लें अच्छे से सब्जियों के अंदर और तेल के अंदर। और अभी देखिए मैंने इन्हें पाँच छः बार इस तरह से कर लिया। ये देखिए ये अच्छे से भुन चुके अभी। अभी हमने इसके अंदर मिलाया नमक, तो एक चम्मच हमने नमक मिला दिया। आप कम ज़्यादा स्वाद अनुसार डाल सकते हो। तो जो कटोरी से हमने चावल और दाल ली थी ना, उसी कटोरी से हमने सात हमने कटोरी डाल देनी है पानी की। तो बहुत ज़्यादा सख्त वाली खिचड़ी नहीं बनानी हमने, हल्की सी ढीली खिचड़ी अच्छी लगती है। तो सात कटोरी इसके अंदर परफेक्ट है। तो अच्छे से मिक्स कर लेना भी। तो अभी हमने गैस की फ्लेम है जो मीडियम रख देनी है और चार सीटी लगवा लेनी है। कुकर हमने बंद कर दिया। तो अभी चार सीटी लगवाने के बाद इसको अपने आप से ठंडा होने देना। तो हमने चार सीटी लगवा ली है और अभी ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अभी इसे खोलते हैं। ये देखिए अभी हमने क्या करना है, ये आपको चेक करवाते हैं। देखिए कितने अच्छे से खिचड़ी और सब्जियां बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी है और बहुत ज़्यादा सख्त नहीं, एकदम परफेक्ट खिचड़ी बनी है, ना ही ज़्यादा पानी है इसके अंदर। ये देखिए अभी इसको हमने तड़का भी लगाना है। तो ये हमने एक चम्मच भर के डाल दिया देसी घी का। गर्म होने पे चुटकी भर हींग, साथ ही साथ हमने इसके अंदर मिला दिए दो तीन लहसुन बारीक बारीक कलियां जो काट के डाल दी, क्योंकि इसकी खुशबू अच्छी आती है। लहसुन को अच्छे से गोल्डन होने दें, तभी इसके अंदर मिला देना है हमने जीरा। तो आधा चम्मच जीरा भी मिला दिया, तीन हमने सूखी वाली लाल मिर्च मिला दी। हल्का सा इन्हें भून लेना, बहुत जल्दी से जो मिर्ची और जीरा तो हो जाएगा, तेल बहुत गर्म है। अभी हमने इसके अंदर मिला देना कड़ी पत्ता लास्ट में। तो दस से पंद्रह पत्ते कड़ी पत्ता के हमने मिला दिए और तड़का हमारा तैयार हो गया। ये देखिए, तो अभी चलते हैं, तो अभी इसे मिला देते हैं खिचड़ी के अंदर। अभी अच्छे से खिचड़ी को मिक्स कर लीजिए ताकि तड़का जो वो पूरी खिचड़ी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स देखिए झटपट से हमारी खिचड़ी बनके तैयार है और इतनी स्वादिष्ट है ना, तो आप इसे तो हफ्ते में दो बार तो बनाओगे, प्लीज़ ट्राई ज़रूर करना। और ऊपर से डालें हरा धनिया और गर्मा गर्म सर्व करें।